Welcome दोस्तों, मेरे Python Tutorial में मैं आज बताने जा रहा हूँ फंक्शंस के बारे में, फंक्शंस इन पाइथन। ठीक है, तो फंक्शंस के बारे में आपको कुछ चीज़ें मैं बता दूँ। तो सबसे पहले तो एक फंक्शन को आप डिफाइन कैसे करते हैं सिंपल वे में। तो फंक्शन डिफाइन करने के लिए आपको लिखना है def, DEF, DEF से डेफिनेशन, सो डेफिनेशन का डेफ, उसके बाद आपको लिखना है फंक्शन का नेम, नेम अंडरस्कोर यूज कर सकते हैं और फंक्शन, और उसके बाद bracket, parenthesis and then colon. ये तो हो गया फंक्शन डिफाइन करने का तरीका। और जो पेरेंथेसिस हम यूज कर रहे हैं, जो ब्रैकेट हम यूज कर रहे हैं, इसके अंदर कई बार आपने आर्ग्यूमेंट्स या पैरामीटर्स भी बोलते हैं, हम वो इसमें पास करेंगे। अब वो इसके बारे में थोड़ी देर बाद में बताऊंगा। तो पहले आप समझ लो कि आपने अगर क्रिएट करना है कोई फंक्शन तो उसका ये तरीका है। ठीक है, दूसरा, अब इसके अंदर फंक्शन के कोड लिखने हैं। आपने फंक्शन क्रिएट कर लिया, अब इसके कोड लिखने हैं। तो कोड लिखे बिना अगर आप रन करते हो, कंट्रोल बी, रन करते ही आपको एरर आएगा। क्यों? क्योंकि आप फंक्शन क्रिएट करने के बाद उसके अंदर उसे ब्लैंक नहीं रख सकते, उसके अंदर कोड आपको लिखना पड़ेगा। आप ब्लैंक रख सकते हैं अगर आप सोचते हैं कि बाद में इसके कोड्स में लिखूंगा, तो इसे ब्लैंक भी रख सकते हैं, लेकिन ब्लैंक रखने के लिए आपको इसमें लिखना होगा पास। That means अब अगर आप रन करते हैं तो फिनिश दिखा रहा है, तो ये कोई एरर एग्जीक्यूट नहीं करेगा, ये रन हो जाएगा, बाकी के प्रोग्राम के बाकी के सारे कोड रन हो जाएंगे, कोई एरर शो नहीं करेगा। एनीवेज, तो ये तो हो गया फंक्शन क्रिएट करना। उसके बाद आता है कि इस फंक्शन को हमने कॉल कैसे करना है। फंक्शन कॉल करने के लिए सिंपली आपको फंक्शन का नाम लिखना है, नेम और फंक्शन, और उसके बाद ब्रैकेट। ठीक है, और अगर हम आर्ग्यूमेंट यूज कर रहे हैं सपोज ए बी, तो उस आर्ग्यूमेंट का वैल्यू यहाँ पे पास करना है, सपोज 3 5। तो क्या होगा, 3 चला जाएगा ए में, ये बिल्कुल ऑर्डर सेम मेंटेन रहेगा, और 5 चला जाएगा बी में। तो ये इस तरह से हम आर्गुमेंट पास कर सकते हैं। सो ये तो हो गया फंक्शन डिफाइन करना और फंक्शन को कॉल करने का तरीका। अब ये स्ट्रक्चर आपने याद रखना। अब आप समझ लो कि अब फंक्शन किस लिए ज़रूरी है, फंक्शन किस लिए ज़रूरी है। इसको पूरे को मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। मल्टीपल कमेंटिंग के लिए 3 कोट्स, ठीक है, ओके। तो सपोज आपको ये प्रिंट फंक्शन है, इनबिल्ट फंक्शन है ये प्रिंट। सपोज आपको करना है कि welcome to my online store, right. तो ये आपको पता है ये प्रिंट फंक्शन है, इसको रन करना, कंट्रोल we, ये हो गया welcome to my online store. इससे पहले मैं बीच में आपको बता दूं कि मैं पाइथन 3.8 यूज़ कर रहा हूं। अगर आपके कंप्यूटर में नहीं है या आपको इंस्टॉल करना नहीं आता है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप पाइथन इंस्टॉल कर सकते हैं। और मैं आईडी जो यूज़ कर रहा हूँ सबलाइम टेक्स्ट 3 यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहे तो पाइथन के साथ इनबिल्ट आइडल आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ट्यूटोरियल के लिए मेरे ख्याल से सबलाइम टेक्स्ट अच्छा होता है, क्योंकि सेम विंडो में आपको रिजल्ट भी आ जाता है, तो कन्वीनियंट रहता है वीडियो बनाने के लिए। वैसे अगर खुद के प्रैक्टिस के लिए आइडल is good enough. और वो पाईचार्म है, लेकिन पाईचार्म अभी नहीं, काफ़ी रिसोर्स यूज़ करेगा, तो बेटर आइदर आप सबलाइम टेक्स्ट यूज़ करें या आइडल यूज़ करें। तो और कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखें। अभी भी मैं कुछ कर रहा हूँ, अगर उसमें से आपको कोई ये ट्यूटोरियल किसी ऑर्डर में नहीं है कि first chapter, second chapter, third chapter, तो इसको 0 चैप्टर ही मान सकते हैं आप। ये स्टार्ट है, आप ऐसा मान सकते हैं। और इसमें कुछ भी मैं टाइप कर रहा हूँ, कुछ भी बोल रहा हूँ, अगर समझ नहीं आ रहा है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें और मैं उसका रिप्लाई आपको करूँगा। अगर रिप्लाई करने के लिए अगर वीडियो बनाने की भी ज़रूरत पड़ी तो वीडियो बना के आपको पोस्ट करूँगा। सो राइट, तो हमने एक प्रिंट कमेंट लिखा है। नाउ आपके कंपनी में ये रिक्वायरमेंट है कि इस पोस्ट को आपको 100 टाइम्स डिस्प्ले करना है। मैंने एक बार लिखा प्रिंट, उसके बाद कोट्स यूज किया और एक स्ट्रिंग लिखा, तो ये बन जाता है मेरा एक। इसी को दोबारा कॉपी करता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ, रन कर देता हूँ। दो बार कॉपी पेस्ट किया तो दो बार रन हो गया रिजल्ट, जैसे कि आप देख सकते हैं। थर्ड टाइम, तो इस तरह से 100 टाइम्स मैं करूँगा तो नहीं, इतना भी खाली नहीं बैठा, लेकिन 5 बार आपको एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो रन करते तो 5 बार। अब क्या हो रहा है, अब सपोज आपके कंपनी के बॉस चाहते हैं कि ऑनलाइन स्टोर के बाद जो ये ऑनलाइन स्टोर के ओ और एस कैपिटल होने चाहिए, और करेंगे आप ओ को कैपिटल करेंगे, एस को कैपिटल करेंगे, स्पेस रिमूव करेंगे, और ये आप सबके साथ करेंगे, राइट। तो जैसे कि मैंने पहले कहा था, अगर 100 टाइम्स है तो 100 टाइम इसको आप करेक्ट करेंगे, सभी को एक एक करके करेक्ट करेंगे। तो ये कोई स्मार्ट प्रोग्रामिंग नहीं हुआ, ये बहुत ज़्यादा टीडियस और मैनुअल वर्क हो गया। इसको आप कंप्यूटर प्रोग्राम बोल ही नहीं सकते। तो अब क्या करना है, यही प्रोसेस कि 5 टाइम्स, सपोज 5 टाइम्स हो, 100 टाइम्स हो, अगर हमने सपोज एक ले लेता हूँ मैं, जो हमारा फंक्शन है, अब इसके कमेंट मैं हटा देता हूँ, right comment, multi line comment होता है तो, और इस लाइन को कट करता हूँ, यहाँ पे पास हटा देता हूँ, यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये जो फंक्शन है हमारा, इस फंक्शन में हमने इस फंक्शन का कोड लिख दिया, और कोड क्या है, प्रिंट welcome to. Print के बारे में अगर आपको जानना है तो मैं इसका लिंक भी दे दूंगा प्रिंट के लिए, जो आपका अगर कोई भी डाउट है तो वो वीडियो, छोटा सा वीडियो मैं डाल रहा हूँ, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। कहीं भी कोई भी डाउट हो तो आप मुझे बताना, उसके मैं रिलेटेड वीडियो बना के लिंक डाल दिया करूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
तो अब हमने ये फंक्शन क्रिएट कर लिया, इसके अंदर कोड भी लिख दिया। अब हमें 4 टाइम्स या 5 टाइम्स या 100 टाइम्स जितने बार भी लिखना है, जितने बार भी रन करना है, हमने सिर्फ इस फंक्शन को कॉल करना है। जैसे आपको पता फंक्शन नेम और पैरेंथेसिस, विदाउट पैरेंथेसिस अगर करते हैं तो क्या होता है, बहुत लोग विदाउट पैरेंथेसिस विदाउट ब्रैकेट भी कई बारी यूज करते हैं, तो कंट्रोल बी, राइट। तो ये फंक्शन कॉल हो चुका है। तो फंक्शन एग्जीक्यूट, अब देखो, अब किसी को गाना सुनने की लॉकडाउन चल रहा है और कोई म्यूजिक चला के बैठा है। अच्छा, तो विदाउट पैरेंथेसिस अगर हम फंक्शन को लिखते हैं तो ये सिर्फ फंक्शन को, इस फंक्शन को पॉइंट कर रहा है। इसको इस तरह से समझना चाहिए कि इस फंक्शन को ये पॉइंट कर रहा है, लेकिन इसको रन नहीं कर रहा है, एग्जीक्यूट नहीं कर रहा है। रन करने के लिए फंक्शन को अगर रन करना है तो पैरेंथेसिस डालना पड़ेगा। अगर हम विदाउट पैरेंथेसिस रन करते हैं, जैसे मैंने दिखाया, रन प्रोग्राम में कोई एरर नहीं आएगा, और लेकिन जो फंक्शन के जो अंदर के कोड ब्लॉक्स है उनको एग्जीक्यूट नहीं किया जाएगा। बस ये सिंपली इसको पॉइंट करेगा, एक पॉइंटर की तरह काम करेगा। और अगर रन कराना है उसके अंदर के कोड्स को तो पैरेंथेसिस आपको लिखना है। अब हम रन करते हैं तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे welcome to my online store. अब हमने जो रेपिटेशन की बात थी, जिसके लिए हम एक्चुअली फंक्शन यूज करते हैं कि एक ही कोड ब्लॉक को, एक कोड को हमने बार बार यूज करना है, रीयूज करना है, तो उसके लिए हम फंक्शन यूज करते हैं। अब हम इस फंक्शन कॉल को सपोज 5 टाइम्स हमें यही लाइन चाहिए, तो इस फंक्शन कॉल को 5 टाइम्स हम लिख देंगे। 5 टाइम्स लिखने के बाद अगर हम अब रन करते हैं तो ये 5 टाइम्स ऑनलाइन स्टोर आ जाता है, और 100 टाइम्स, 200 टाइम्स, जितने भी टाइम्स हमें यूज़ करना हो हम कर सकते हैं। और अगर अब कोई आपके बॉस आते हैं और बोलते हैं कि मुझे चेंजेस चाहिए, अब वापस इसमें स्पेस दे दो, ऑनलाइन और स्टोर के बीच मुझे स्पेस चाहिए, तो आपको हर एक सेंटेंस में जाके इसको नहीं करना। अब सिर्फ आपको एक जगह पे जाना है और स्पेस देना है, फाइल को सेव करना और रन करना है। सारे चेंजेस पूरे सॉफ्टवेयर में अगर ये 1000 जगह भी यूज़ हो रहा है तो एक जगह आपको चेंज करते ही सारे जगह, हज़ारों जगह जहाँ भी यूज़ हो रहा है सारे जगह चेंज रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो ये है यूज़ फंक्शन का इफेक्टिवनेस इससे होता है। और फंक्शन के बारे में और भी बहुत कुछ है। मैं इस फंक्शन के ट्यूटोरियल का एक प्लेलिस्ट बनाने जा रहा हूँ जिसमें एडवांस चीज़ें भी डालूंगा। अब यहाँ पे आप सिंपल ये आज मैंने बेसिक बात बताई है कि फंक्शन के बारे में, कि फंक्शन का स्ट्रक्चर कैसे होता है, उसको डिफाइन कैसे करते हैं और उसको कॉल कैसे करते हैं। अब एक चीज़ और मैं इसके अंदर बता देना चाहता हूँ कि आर्ग्यूमेंट जो मैंने कहा था पैरामीटर या आर्ग्यूमेंट, उसको पास कैसे करते हैं। पैरामीटर यहाँ पर लिखा जाता है, तो वो कैसे करते हैं वो चीज़ भी है। अब सपोज कि हमें welcome के बाद हमें जो आ रहे उनका नाम डालना है। Welcome के बाद हमें एक नेम यूज करना है जो भी यूजर आ रहे सपोज, तो हमारा पैरामीटर जो है वो हो जाता है नेम, नेम पैरामीटर हो गया, ठीक है। वो पैरामीटर हम कॉल जब करेंगे तो यहाँ पे नेम यूज करेंगे, रवि हो या अजीत हो, अमित हो, कोई भी हो, वो नाम हम यहाँ कॉल करेंगे। और हम चाहते हैं कि प्रिंट में वो आ जाए, तो एक प्लेस होल्डर उसके लिए देंगे। यहाँ पे मैं टेक्स्ट फॉर्मेटिंग कर रहा हूँ, स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग कर रहा हूँ, और अगर स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग में कोई डाउट है तो यहाँ पे भी मैं आपको एक लिंक दे रहा हूँ, लिंक को क्लिक कीजिए और अगर स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग में कोई डाउट है तो एक छोटा सा वीडियो है उसको आप देखिए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो मैंने एक प्लेस होल्डर ले लिया, ये प्लेस होल्डर मैंने लिया किसके लिए, नेम के लिए। उसके बाद यहाँ डॉट फॉर्मेट, और ये प्लेस होल्डर में क्या आएगा, नेम आएगा, तो नेम यूज किया। ये एक प्लेस होल्डर है, यहाँ पे मुझे नेम चाहिए, welcome, उसके बाद नेम, राइट, और फिर यहाँ आ जाएगा टू my online store, ठीक है। और यहाँ क्या यूज होगा उसके लिए यहाँ पे मैंने लिखा है नेम फॉर्मेट, ये स्ट्रिंग फॉर्मेट है। डाउट हो तो आप लिंक क्लिक कीजिए और उस वीडियो को देख लीजिए। तो अब मैं इसमें नेम स्ट्रिंग पास करने वाला हूँ, अपना ही नाम से शुरू करता हूँ। तो अब क्या हो रहा है, जैसे मैंने इस फंक्शन में नेम पास किया, ये नेम यहाँ पे एंटर होता है फंक्शन में, और फंक्शन में एंटर होने के बाद जब फंक्शन का कोड रन हो रहा है तो वो उस नेम को, जैसे मैंने टेक्स्ट फॉर्मेटिंग यूज किया, फॉर्मेट नेम, यहाँ प्लेस होल्डर दे दिया, और जहाँ भी आप प्लेस होल्डर रखेंगे वहाँ पे ये जो ब्रैकेट में रहेगा वो आ जाएगा। तो आर्ग्यूमेंट पास करना बहुत सिंपल है, कोई इशू नहीं। और एक चलिए और एक आर्ग्यूमेंट पास करते हैं इसके अंदर, राइट। तो welcome हम रखते नहीं, ठीक है। यहाँ पे भी एक प्लेस होल्डर दे देता हूँ मैं, और यहाँ पे सेकंड एक पैरामीटर यूज करेंगे, इसको बोलेंगे ग्रीटिंग, ठीक है। तो ग्रीटिंग दो पैरामीटर हो गया, एक हो गया ग्रीटिंग और एक नेम। ग्रीटिंग के बाद कॉमा आ जाएगा, name to my online store, और यहाँ पे हमें प्लेस होल्डर में क्या पहला क्या आएगा, ग्रीटिंग, ग्रीटिंग कॉमा नेम, ठीक है। ग्रीटिंग कॉमा नेम आ गया, और थोड़ा सा छोटा कर लूँ ताकि आपको दिख जाए, हाँ राइट। तो ग्रीटिंग कॉमा नेम दोनों प्लेस होल्डर्स के लिए मैंने दे दिया। और अब यहाँ पे जब मैं फंक्शन कॉल करूँगा तो अब मैं दो पैरामीटर पास करना है मुझे, तो सपोज फॉर एग्जांपल दो नहीं करता और मैं रन कर देता, सिर्फ नेम करता हूँ और रन करता हूँ, क्या होता है, तो एरर आता है। Error in line number 6, line number 6 में ये है। और एरर आप आके देखिए, ये टाइप एरर, और इसमें क्या लिखा है, missing one required positional argument name. Name missing ये बता रहा है, नेम तो हमने डाला है रवि। तो एक्चुअली होता क्या है कि जब हम कॉल करते हैं तो वो ऑर्डर में होता है, तो ये नेम ग्रीटिंग में जा रहा है, ना कि यहाँ नेम में आ रहा है। ये आप याद रखिएगा, ऑर्डर में होता है। फर्स्ट आप जो दोगे वो पहले जाएगा, और इसको अगर देखना भी है तो आप देख सकते हो उल्टा हम करें हेलो। तो अब क्या हो रहा है, पहले ग्रीटिंग की जगह रवि जाएगा और नेम की जगह हेलो जाएगा, जो कि उल्टे ऑर्डर में लिखा। और इसको अगर हम रन करते हैं, हाँ, जो जैसे मैंने कहा एरर क्या था, मिसिंग वन रिक्वायर्ड पोजीशन, तो एक मिसिंग था, एक ग्रीटिंग आ रहा था, दूसरा नेम ब्लैंक था, इसलिए ये एरर मैसेज। अब हमने दोनों पैरामीटर्स का वैल्यू अब हम पास कर रहे हैं, जैसे ग्रीटिंग के लिए रवि और नेम के लिए हेलो, जो कि हमने रिवर्स ऑर्डर में लिखा है। इसको रन करते हैं तो अब क्या आ रहा है, रवि जो कि होना चाहिए था ग्रीटिंग पहला रवि, और उसके बाद हमने लिखा था नेम, तो नेम में हेलो टू my store उल्टा लिख रहा है। तो इससे क्या समझ आ रहा है आपको कि जो आर्ग्यूमेंट्स है वो पोजिशनल होते हैं। पहला 1 2, फिर 1 2, तो 1 1 में जाएगा, 2 2 में जाएगा, राइट। तो ये हो गया आर्ग्यूमेंट पास करने का। अब इसको हम ठीक करते हैं, आई रवि, ठीक है। अब इसको रन करते हैं, that's it, hi Ravi to my क्या है, हाय रवि टू my, अच्छा चलो ये कोई लॉजिकल सेंटेंस नहीं है, ये हमने इस कॉन्सेप्ट समझना है। ये हो गया। अब सपोज एक काम और कर सकते हैं हम इसमें, ये मेरे ख्याल से ये लास्ट होगा आज के वीडियो का, बाकी के जो फंक्शंस पे है वो मैं आने वाले वीडियोस में डालूंगा। हमने दो पैरामीटर ले रखे हैं और एक मैसेज हम एक वैल्यू पास कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपको पता है एरर आएगा। लेकिन हम एक पैरामीटर का, एक आर्ग्यूमेंट का, हम आर्ग्यूमेंट बोलूँ या पैरामीटर बोलूँ एक ही समझना, कंफ्यूज मत होना। उसका हम एक डिफॉल्ट वैल्यू असाइन कर सकते हैं, जैसे कि, और अगर हम डिफॉल्ट वैल्यू असाइन करते हैं तो क्या होगा, अगर हम फंक्शन कॉल करने के टाइम उस पैरामीटर को या उस आर्ग्यूमेंट को हम यहाँ पे डिफाइन नहीं करते, पास नहीं करते, तब भी एरर मैसेज नहीं आएगा, वो डिफॉल्ट वैल्यू ले लेगा। जैसे कि अब हाई ग्रीटिंग के जगह आ गया और नेम के जगह यूजर, ठीक है, welcome, right, run करते हैं, welcome user to my online store, ठीक है, क्योंकि हम नेम, अब अगर हम नेम एंटर करते हैं तो क्या होता है, यूजर को डिफॉल्ट वैल्यू जो दे रखा है उसको ओवरराइट करेगा। अगर हम एंटर करते हैं तो नाम आएगा, अगर नहीं करते हैं तो जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वही आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से ये आज यहाँ ख़त्म करना ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा लोड नहीं डालना चाहता हूँ, थोड़ा थोड़ा करके ही हम जाएंगे। तो बाकी के फंक्शंस का जैसे मैंने बताया प्लेलिस्ट में तैयार कर रहा हूँ, फंक्शंस के एडवांस चीज़ें भी डालूंगा। और मेरे ख्याल से इसमें कोई भी डाउट होता है आपको तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिए, और इससे रिलेटेड जो भी है जिसमें आपको डाउट हो सकता है उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे, ऊपर भी मिल जाएंगे, तो उनको क्लिक करके आप इसको कर सकते हैं। Thank you for joining. और अच्छा लगे तो चैनल को सपोर्ट करना, सब्सक्राइब करना, शेयर भी कर सकते हो आप। See you in my next video.